पाठ सत्रह, पत्र लेखन, letter writing. पत्र लिखना एक कला है। दूर रहने वाले व्यक्तियों तक संदेश भेजने के लिए पत्रों का सहारा लिया जाता है। पत्र के प्रकार। पत्र मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। एक, औपचारिक पत्र, फॉर्मल लेटर। जिन लोगों के साथ निजी संबंध नहीं होते हैं उन्हें औपचारिक पत्र लिखा जाता है, जैसे कोई अधिकारी आदि। दो, अनौपचारिक पत्र, इनफॉर्मल लेटर। जिनके साथ हमारा निजी संबंध होता है उन्हें अनौपचारिक पत्र लिखा जाता है, जैसे माता, पिता, भाई, बहन आदि। जिसको हम पत्र भेज रहे हैं उनका नाम, पता आदि लिफाफे के ऊपर लिखा जाता है, जैसे सेवा में श्री एन पी त्रिपाठी, 525 राजाजीपुरम, लखनऊ, उत्तर प्रदेश। पत्र भेजने वाले प्रेषक का नाम लिफाफे के पीछे लिखा जाता है, जैसे प्रेषक विभव त्रिपाठी, गुरुकुल एकेडमी छात्रावास, देहरादून, उत्तराखंड। ध्यान दीजिए, औपचारिक या सरकारी पत्रों को लिखते समय पत्र के विषय को बीच में लिखा जाता है, किंतु अनौपचारिक या पारिवारिक पत्रों को लिखते समय पत्र के विषय को बीच में नहीं लिखा जाता है। नीचे कुछ पत्रों के नमूने दिए जा रहे हैं, इन्हें पढ़ो, समझो और पत्र लिखना सीखो। एक, बीमारी के कारण अवकाश हेतु पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, गुरुकुल एकेडमी, लखनऊ। विषय, बीमारी के कारण अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र। महोदया, सविनय निवेदन यह है कि मैं कल जब विद्यालय से लौट रहा था तो रास्ते में भीग गया, जिसके कारण मुझे तेज बुखार हो गया। डॉक्टर ने मुझे दो दिन तक आराम करने की सलाह दी है। अतः मुझे दिनांक पाँच एक दो हजार तेरह से छह एक दो हजार तेरह तक का अवकाश प्रदान करने की कृपा कीजिए। आपका आज्ञाकारी शिष्य मुकुल, कक्षा तीन, दिनांक पाँच जनवरी दो हजार तेरह। दो, कक्षा में प्रथम आने पर पिता को पत्र।
गुरुकुल एकेडमी छात्रावास, देहरादून, उत्तराखंड। पूज्य पिताजी, सादर प्रणाम। मैं यहाँ सकुशल से हूँ। आशा है आप सब भी कुशल से होंगे। आज हमारे विद्यालय का वार्षिक परीक्षा परिणाम घोषित हुआ है। आपको यह जानकर हार्दिक प्रसन्नता होगी कि मैंने अपनी कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। यह आपके आशीर्वाद एवं कुशल मार्गदर्शन के कारण ही संभव हो पाया है। माताजी को प्रणाम तथा आदित्य को प्यार भरा आशीर्वाद। आपका आज्ञाकारी पुत्र विभव। दिनांक 25 जनवरी 2013।